हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे। तो आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं सप्लीमेंट्री प्रोसीडिंग्स। अगर आपने हमारी पुरानी वीडियोस नहीं देखी इसी टॉपिक पे तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। So let's start today's topic which deals with the section 94 sub section 4 receiver. ठीक है गाइज, ये सेम टॉपिक जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है। क्यों? क्योंकि रिसीवर जो है सिविल कोर्ट का वो बहुत से अदर लॉज हैं जो बता सीधा ही मेंशन होता है कि जो पावर्स ऑफ द रिसीवर होगी वो बिल्कुल वैसे ही होंगी जैसे कि cpc में लिखी हैं। ठीक है, तो अगर आपने इन पावर्स ड्यूटीज़ वगैरह को अगर समझ लिया तो फिर आपके लिए बाकी लॉज को समझना भी बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। ठीक है, लीगल ग्लोसरी जो है इन्होंने बताया है कि लीगल, सॉरी रिसीवर क्या होता है। रिसीवर जनरली गाइज यही होता है कि जब एक पर्सन को कोर्ट अपॉइंट कर देती है एज ए रिसीवर, ठीक है, उस प्रॉपर्टी किसी पर्टिकुलर प्रॉपर्टी के लिए, ठीक है, तो उसके पास receivers की सारी ड्यूटीज पावर्स हों जो कि मेंशन की गई हैं रूल 1 2 3 और, और मतलब जो कि डिस्कस की गई हैं अंडर order 40। ठीक है, तो इसका मतलब ये, ये है कि अगर आपने रिसीवर को अच्छी तरह से समझना है तो उसके लिए आपको पढ़ना होगा order 40 के बहुत सारे रूल्स जो कि मस्ट हैं आपके लिए। ठीक है, तो इन रूल्स को गाइस मैंने पॉइंट्स में डिवाइड कर दिया है, आप इन पॉइंट्स की फर्दर एक्सप्लेनेशन अपनी लैंग्वेज में कर सकते हैं, बट मैंडेटरी क्या है आपको समझ आना चाहिए वो पॉइंट। ठीक है, अगर आपको एक बार समझ आ गया तो आप उस पॉइंट की एक्सप्लेनेशन बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। So let's start from the order 40 rule 1, जिसमें बताया गया है अपॉइंट करती है कोर्ट रिसीवर किसके लिए, फॉर एनी प्रॉपर्टी बिफोर और after passing the decree by the court. ठीक है, और जो उस प्रॉपर्टी में होता है मतलब उस प्रॉपर्टी की जो कस्टडी होती है वो रिसीवर को दे देती है, चाहे उस प्रॉपर्टी का पहले भी रिसीवर अपॉइंट हो। ठीक है, वो पार्टीज ने म्यूचुअली अंडरस्टैंडिंग या फिर म्यूचुअली एग्रीमेंट से चाहे कोई भी पर्सन को एज ए रिसीवर अपॉइंट किया हो तो उसको कोर्ट क्या करेगी, रिमूव करेगी, या फिर रिमूव दी पर्सन्स, जो पर्सन्स हैं उस प्रॉपर्टी की कस्टडी में तो फिर उनको रिमूव करेगी और गिव द पोजेशन और custody, manage the property by the person authorised by the court. And who is the person who is authorised by the court, and that is the receiver. ठीक है, rights क्या है रिसीवर के, rights and powers of the receiver same ही है, सब रूल 2 रूल 1 में बताए गए हैं। सबसे पहला है कि वो उस प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग कोई भी सूट फाइल कर सकता है या फिर डिफेंड कर सकता है। ठीक है, दूसरा है कि टू प्रोटेक्ट, प्रिजर्व और manage the property. तीसरा है रिसीव करते हैं उसने रेंट्स एंड प्रॉफिट्स उस प्रॉपर्टी के, डिस्पोज ऑफ द सेम, ठीक है, जैसे कि कोर्ट ने उसको डायरेक्ट किया हो। To execute the document as owner, ठीक है, चाहे वो रिसीवर हो फिर भी एज ऑनर उसने सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं उस प्रॉपर्टी के उसने साइन करने हैं, एग्जीक्यूट करने हैं, या फिर कोई और पावर जो ऑथराइज्ड की गई हो by the court. And rule 2 बताता है टू रिसीव द रेम्यूनरेशन, ठीक है। अब ड्यूटीज क्या है रिसीवर की, रूल 3 में बताई गई हैं। टू मेंटेन द अकाउंट, और सेम जो अकाउंट्स हैं वो कोर्ट को कोर्ट को भी प्रोवाइड करने हैं जैसे कि कोर्ट ने उसे डायरेक्शन दी हो, ठीक है। To maintain and property the proper, to sorry to maintain and protect the property, ठीक है। To pay out the liability as court authorised him, जैसे उसे कोर्ट ने कहा हो उसी तरह से उस प्रॉपर्टी की जो पर्टिकुलर लाइबिलिटी हो उसे पे आउट भी करना है। अब लाइबिलिटी हमने डिस्कस करनी है, ठीक है। ड्यूटीज़ तो होगी कि हाँ उसने ये काम करने ही करने हैं, ठीक है। अब उस पर क्या लाइबिलिटीज़ हैं वो बताई गई हैं रूल 4 में। When receiver fails to fulfil the rule 3, rule 3 में जो अपनी ड्यूटीज़ अगर वो फुलफिल करने से फेल हो जाता है तो फिर क्या करेगी कोर्ट, अटैच कर लेगी उसकी प्रॉपर्टी फॉर द फेलियर और सेल कर देगी to make good the loss and pay back the remaining amount after make good the loss, ठीक है। जो बाकी बचेगी अमाउंट जितना कोर्ट ने रखना था रख लिया, ठीक है, और जो बाकी अमाउंट होगी वो उसे वापस कर दी जाएगी, ठीक है। अब कलेक्टर को कब अपॉइंट किया जाता है भाई एज ए रिसीवर, रूल 5 में बताया गया है। If property is to pay is subject to paying revenue to the government as well as court deems fit to appoint the collector as a receiver, ठीक है गाइस। अब हम बात गाइस, जैसे कि आपने देखा रूल 5 में कि कलेक्टर को कब अपॉइंट किया जाएगा एज ए रिसीवर, ठीक है, अगर वो प्रॉपर्टी जो है subject to pay the revenue to the government, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि इंटरिम ऑर्डर जो है कोर्ट कब पास करती है, सॉरी इंटरलोकेटरी ऑर्डर बोलना था guys, sorry. When court pass any interlocutory order, अब ये इंटरलोकेटरी ऑर्डर होते क्या हैं वो डिस्कस किए गए हैं order 39 rule 6 to 10, ठीक है। रूल 6 जो है वो बात करता है to pass the order for the sale of the movable property, ठीक है, किसी भी पार्टी की एप्लीकेशन पे, ठीक है, और प्रॉपर्टी जो हो वो subject to the natural and speedy decay, मतलब कि वो प्रॉपर्टी की ऐसी नेचर हो वो ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग क्या हो सकती है, खराब हो सकती है, ठीक है। तो सेल कर देगी प्रॉपर्टी बाय द रिसीवर या फिर कोई और पर्सन ऑथराइज बाय कोर्ट, जो भी पर्सन को ऑथराइज किया जाएगा इन दी ऑर्डर्स, ठीक है। रूल सेवन बात करता है to detain, preserve as well as inspection the property. Inspection करनी उस प्रॉपर्टी की, डिटेन करना या फिर प्रिजर्व करके रखना, ये भी एक तरह का इंटरलोकेटरी ऑर्डर ही है जो हमने जो डिस्कस किया गया है cpc के रूल सेवन में, ठीक है। On the application of any party ये ऑर्डर पास कर सकती है court to detain, preserve and inspection, ठीक है। Power to enter into any land और building, power to take sample for inspection, और साथ ही साथ जो ये all the procedure followed by person authorised by the court, ठीक है। वही सेम बात गाइज, एक ही एक cpc के मैं एक बेनिफिट ये बता देती हूँ कि cpc मोस्ट ईजीएस्ट, ईजीएस्ट सब्जेक्ट क्यों है, क्योंकि गाइज cpc में बात एक ही कही होती है, बस उसे घुमा फिरा कर कही होती है। तो अगर आप अपने बेसिक्स क्लियर रखेंगे cpc के तो आपको कभी भी ऐसा महसूस नहीं होगा कि जो cpc है वो बहुत ज़्यादा डिफि-, डिफ़िकल्ट है। मुझे कई लोग कहते भी हैं कि cpc तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है, पर मुझे समझ नहीं आ रहा, आता कि उनके लिए मतलब क्या डिफ़िकल्ट है। जब आपके बेसिक्स ही क्लियर हो तो फिर क्या ज़रूरत है आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को डिफ़िकल्ट कहने की, ठीक है। So let's continue. Rule eight जो है वो बताता है कि एप्लीकेशन जो है इंटरलोकेटरी ऑर्डर जो बताए गए हैं रूल सिक्स और सेवन में किसके द्वारा फाइल की जाएगी, ठीक है। वो तो हमने देख लिया एनी पार्टी। अब कब फाइल की जाएगी? By plaintiff after the institution of the suit and by defendant after his appearance, ठीक है। नोटिस दिया जाएगा टू द ऑपोजिट पार्टी, वो जो है मैंडेटरी। एक्सेप्शन क्या है इसकी? If delay amounts to destruction, ठीक है, त-, तब जो है नोटिस नहीं दिया जाएगा दूसरी पार्टी को। गाइज रूल सेवन में जो है एक पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेज है, वो डिस्कस करना रह गया था। तो अब हम आपको बताते हैं कि जो एग्जीक्यूशन होगी इस प्रॉपर्टी की वो होगी मुतादिस मुतादिस। आप इसकी प्रोनाउंसिएशन गूगल से चेक कर सकते हैं, ऊपर नीचे हो सकती है, अब हमें नहीं पता कि इसे प्रोनाउंस कैसे करना है, ठीक है, पर हम आपको इसका मीनिंग ज़रूर बता सकते हैं, ठीक है। Prahlad Sharma versus state of UP 2004 supreme का ये के, सुप्रीम कोर्ट का ये केस था, जब कोर्ट ने इस टर्म को यूज़ करते हुए इसका मीनिंग भी बताया था। अब इसका मीनिंग क्या है? कोर्ट ने कहा It means with the necessary change in point of the detail, मतलब कि प्रोसीजर सेम रहेगा पर कुछ चेंज करना हो with the points of the detail. अब आपको और क्लियर करने के लिए हम ब्लैक लॉज डिक्शनरी की एग्जाम्पल भी लेंगे। यहाँ पर ब्लैक लॉज डिक्शनरी कह रही है कि इसका मतलब ये है कि मीनिंग दैट थिंग्स और matters are generally same but alter as to name, office etcetera. मतलब कि जो चीज़ें हैं वो तो सेम रहेंगी पर सिर्फ चेंज क्या होगा, नेम, ऑफिस या फिर ऐसे कुछ पर्सनल इंफॉर्मेशंस वो, ठीक है। सो, मुझे लग रहा था कि इस फ्रेज को कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए मैं ऑर्डर, सॉरी रूल 8 जो है उसको समझाने के बाद भी इस फ्रेज को कवर करने जा रही थी। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। अब हम बात करते हैं रूल 9 की। रूल 9 में बताया गया है कि कोर्ट के पास पावर है to give the immediate possession of the subject matter to the parties, जब कोर्ट ने क्या कर दिया हो, सूट को फाइनली डिस्पोज ऑफ कर दिया हो। रूल 10 गाइस जनरली बताता है कि deposit money which is in the possession of the person. देखो अब जो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं पर्सन्स के पास जो होती हैं किसी और पर्सन्स की, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, एक कंपनी के शेयर होल्डर के पास या फिर एक ट्रस्टी के पास ट्रस्ट की जो अमाउंट होती है वो भी हो सकती है, ठीक है। तो वो जो अमाउंट होगी विच बिलोंग्स टू अदर और बिलोंग्स टू ट्रस्ट, वो डिपॉजिट करानी पड़ेगी इन दी कोर्ट, ठीक है। अब गाइज ये था हमारे जो ऑर्डर्स थे, सप्लीमेंट्री प्रोसीडिंग्स थे, वो बात करते थे, ठीक है। रो अब section 95 जो है वो बताता है कि अगर जो है एप्लीकेशन फाइल की गई थी अंडर section 94, वो निकली अनरीजनेबल और कोर्ट ने उस अनरीजनेबल एप्लीकेशन पे ही क्या कर लिया, एक्ट अपॉन इट। तो फिर क्या होगा, फाइन करेगा पचास हज़ार रुपया और लॉस फॉर दी रिपेयर या इंजरी। अब जिस पार्टी के ने वो एप्लीकेशन फाइल की थी, चाहे वो प्लेंटिफ हो, यहाँ पे प्लेंटिफ भी लिखना था, चाहे वो प्लेंटिफ हो या फिर डिफेंडेंट भी हो, अगर कोर्ट को लगे कि उन्होंने अनरीजनेबल एप्लीकेशन फाइल की थी तो उन्हें पचास हज़ार रुपया फाइन, ठीक है, लॉस फॉर दी रिपेयर और इंजरी, ठीक है, और ये सब जो है उसे एज ए डैमेजेस या कंपनसेशन देना होगा गाइज। यही था हमारे सेक्शंस 94 और 95 में। आई होप आपको समझ आ गया होगा। सो गाइज अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो, please like, comment, share and subscribe my channel, ताकि कि हमें भी मोटिवेशन मिलती रहे और ऐसे ही आपके लिए बहुत सारी वीडियोस भी बनाएं। Thank you so much.